नमस्कार केकी आर निउस में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ आरती बढ़ते हैं खबरों की और सवलबु शहर में क्राइम का ग्राफ लगतार बढ़ता जा रहा है सकंदाजा सिर्फ इसी बात से लगाया ज़ा सकता है कि शहर की केंदरी जेल पर इसर के पास घर के बाहर घूम रही यूवक पर फिल्मी स्टाइल में जानले वा हमला हो जाता है जिस से लाके में संसनी फल गई इतने सखत पहरे के बीच शेत्र में जेल की चार दीवारी में अंसामाजिक अतत्वों को रखा जाता है जो समाज में लूट डकैती हत्या मर्डर जैसी अनिय अगतिविदियों में लिपते रहते इसके बावजूद शेहर की केंडरी जील परिसर के पास ही जील लाइन में बदमाश नहत्या की नियत्स यूवग पर दनादन चाको से कईवार कर दी जिसके चलते सुराज सिंग नाम का यूवग गंभी डूप से घायल हो गया जो इसके लाज अस्पताल में जारी है बतादे की घायल यूवग इस सुराज उस सिंग के पिता केंडरी जील में जील परहरी के पदबर कारे करते हैं जिसके चलते जील लाइन परिसर में ही उन्हें रहने के लिए आवास दिया गया है इसी बीच रात करीब साड़े आठ बचे बाइक पर अंकित राहुल मरावी सहे दो अनिलो कालोनी में पहुंचे थे उनके दुवारा बार बार तेज़ वाई चलाई जा रही थी जिसको लेकर सुराज ने उन्हें टूका बस यही बात बदमाशुकून अगावार गुजरी और वे सुराज सिंग के घर पहुंचे और चाकू निकाल कर दनादन काई व जब जेल लाइन में रहने वाले लोग सुरक्षित नहीं तो फिराम व्यक्ति कितने सुरक्षित होंगे अब राध्यू के होसले बढ़ते जा रहे हैं जेल प्रहरी संजीब सिंग का कहना है चोटी सी बात पर बेटे पर प्राण घा तक हमला किया गया उन्होंने दोश्यों को जल्द ग्रफतार किये जाने के साथ सखत कारवाई की मांगी है जबलपूर से वाजित खान की रिपोर्ट करीवन की बात है चार लोग आए बच्चा वह अपने घर के गेट के सामने खड़ा था यह चार लोग साथ में और दूब बच्चे खड़े थे लाइन के सानू टोन वगएरा उन्हीं से बात कर रहे थे तब इचार आये और चाकुल दिये थे और दना दना मारे और मारके न सब्सक्राइब करना ना भूले कर दो